Hello and welcome again to my YouTube channel. I am Doctor Mohammad Danish. और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मैं आप लोगों के सामने एक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज द्वारा एक सूचना जो कि बच्चों के एग्ज़ामिनेशन सेंटर के बदलाव के रिगार्डिंग शेयर की गई है। जैसा कि हम सभी अब जानते हैं कि 19 सितंबर को राजकीय इंटर कॉलेज यानी कि जीआईसी प्रवक्ता का एग्ज़ाम होना तय पाया है और उसके एडमिट कार्ड भी जारी हो गए हैं, लेकिन अभी कुछ सेंटर्स में चेंजेस किए गए हैं, तो उसके बारे में मैं बच्चों को अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूं। जैसे कि मैं अभी हम अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं कि जिन बच्चों का सेंटर कानपुर है, कानपुर में भी स्पेसिफिकली आपके सामने ये आप देख रहे होंगे कि जनपद कानपुर नगर में ये रोल नंबर दे रखे हैं कि इस रोल नंबर से लेके इस सीरीज़ तक कि जिन बच्चों का सेंटर आपके राजकीय इंटर कॉलेज बहुत ही चुन्नीगंज लाल इमली चौराहा ये पड़ा था, तो उसका जो नया पता है वो ये है जो आपके सामने दिख रखा है कि परीक्षा उपकेंद्र इकतालीस ऑब्लिक वन फोर्टी सिक्स राजकीय इंटर कॉलेज चुन्नीगंज लाल इमली चौराहा कानपुर नगर। तो ये एक आपके लिए इन्फॉर्मेशन न्यूज़ है कि अगर आपका सेंटर यहाँ पड़ा है किसी भी बच्चे का, तो इस बात पे ध्यान देते हुए इसी पते पर आप जाएं, यानी कि आपको भटकना ना पड़े, आपको किसी तरीके की परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो आप अपना रोल नंबर चेक कर लें, मिला लें अगर आपका कानपुर सेंटर पड़ा है। इसी तरीके से एक जगह और चेंजेस किया गया है, वो भी मैं आपके सामने शेयर कर देता हूँ। ये आपके सामने आपको दिख रहा होगा कि इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में कुछ सेंटर्स हैं जिसमें बदलाव किया गया है। जैसे कि प्रयागराज जनपद में एक रोल नंबर सीरीज़ आपके सामने दे रखी है four six one two double three से लेके four six five four seven zero. तो इसका जो एक पुराना सेंटर था वो था आपका S V S P convent school block A Begum Bazar Bhagwatpur मोड़। तो इसका जो नया पता है वो आपके सामने दे रखा है कि परीक्षा उपकेंद्र नारायण सिंह डिग्री कॉलेज आपके सामने दे रखा है, करेला बाग नियर वाटर पार्क प्रयागराज। तो जिस बच्चों की भी सीरीज़ ये है तो आप अपना दोबारा से डाउनलोड कर लें एडमिट कार्ड और देख लें, हो सकता है उसमें चेंजेस हों, नहीं तो आप इस न्यूज़ के माध्यम से या इस नोटिस के माध्यम से जो कि आप UPPSC की वेबसाइट से डाउनलोड भी कर सकते हैं, और नहीं तो आप मेरे चैनल पे जाके भी इसको देख सकते हैं। तो आपके सामने मैंने काफ़ी जूम करके दिखा रखा है, आप इसे देख लीजिए। ऐसे ही प्रयागराज में एक दूसरा सीरीज़ है four six five four seven two से लेके four six nine five seven five. इसमें भी जो है S P convent school block B Begum Bazar Bhagwatpur मोड़, जिसका कि नया पता आपके सामने दे रखा है, ये आप इसको देख सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से चेंजेस किए गए हैं कानपुर और प्रयागराज में। और साथ ही साथ अभी भी टाइम है, क्योंकि हो सकता है किसी और में बदलाव किया जाए, तो टाइम टू टाइम आप जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की वेबसाइट चेक करते रहें, क्योंकि ऐसा ना हो इस वजह से कहीं आप पेपर देने से वंचित रह जाएं या आपका पेपर छूट जाए, मिस हो जाए, तो आप लोग की मेहनत ज़ाया जाए या बेकार हो। तो मेरी तो यही एक तरीके से सोच है कि बच्चे अगर मेहनत करते हैं तो उनकी मेहनत वेस्ट ना हो just because of any any मिस एडमिनिस्ट्रेशन और मिस एडमिनिस्ट्रेशन नहीं कहूँगा कि कभी कभी ऐसा होता है बदलाव करने पड़ते हैं सेंटर किसी वजह से चेंज करना पड़ता है, फिजिबल नहीं होता है। ओके, तो ये चीज़ आप इस बार ध्यान रखिए। ओके, तो ये मेरी तरफ से एक छोटी सी हेल्प समझ लीजिए और मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाई। सो उसको देखिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you very much, thanks for watching.